लगातार चूंकि विपक्ष का ये हमला होता रहा है कि धरातल पर मुख्यमंत्री की योजनाएं नहीं उतर रही हैं, राज्य में अफसरशाही है, तो ऐसी परिस्थिति में मुख्यमंत्री nitish kumar खुद जा कर के सुदूर इलाकों में जा कर के उस का मुआयना करना चाहते हैं। हमारे साथ पीएचडी मंत्री lalit yadav जी हैं, हम सीधे उनसे बात करेंगे। माननीय मुख्यमंत्री की यात्रा आज से शुरू हो रही है सुदूर इलाके में, क्या इसका मकसद है? राज्य सरकार यानी कि महागठबंधन की सरकार क्या संदेश देना चाहती है?
देखिए, इसका स्पष्ट मकसद है कि जनता के जन सरकार के मामले जो सरकार के द्वारा विकास के कार्य चलाए जाते हैं और जनता के लिए जो काम हो रहे हैं सही रूप से हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, तो माननीय मुख्यमंत्री जी धरातल पर यदि जा रहे हैं और धरातल से इस चीज़ को देख रहे हैं तो ये बहुत खुशी की बात है। और इस कार्य को सभी लोगों को, पक्ष विपक्ष के लोगों को सराहना चाहिए। जो बहुत कम मुख्यमंत्री इस तरह के यात्रा पर निकलते हैं, बहुत यात्रा हुआ है पहले, और अभी जो सरकार के द्वारा कार्य किए जा रहे हैं उसका कहीं त्रुटि है क्या है तो उसका समाधान भी करेंगे। तो ये समाधान यात्रा है, उनको विपक्ष के लोगों को भी इस पर गौरव करना चाहिए। ये अच्छी शुरुआत तो पहले ही से मुख्यमंत्री जी किए हुए हैं और आज कर रहे हैं, तो हम लोग इसको सराहना, हम लोगों को गौरव है कि ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो स्थल पर जाके निरीक्षण करते हैं।
लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आपके विभाग से संबंधित ही समस्याओं को देखने के लिए सबसे पहले मुख्यमंत्री जा रहे हैं। ये, ये आदिवासी इलाका है, नल जल योजना है, ये पीएचडी डिपार्टमेंट का महत्वाकांक्षी योजना है कि हर घर में जल पहुंचे। लगता है कि इस यात्रा की शुरुआत में आप भी शिरकत कर रहे हैं तो एक अच्छा अवसर कहा जाए।
नहीं, ये बहुत अच्छा अवसर है, सौभाग्य है हम लोगों का भी कि इस जिला के हम प्रभारी मंत्री भी हैं और माननीय मुख्यमंत्री जी यदि हर घर नल के जल के योजना का भी समीक्षा करेंगे तो ये और गौरव की बात है और विभाग को भी मौका मिलेगा, कहीं कमी है तो उसको दूर करेंगे और नल जल योजना से ही शुरुआत कर रहे हैं तो हमारे लिए भी सौभाग्य की बात है।
कभी lalit yadav विधानसभा में इस योजना की पोल खोलते थे, दिखाते थे कि धरातल पर नहीं, अब जिम्मेवारी भी आपकी, उसके बाद मुख्यमंत्री का सानिध्य, क्या लगता है कि आने वाले दिनों में जो ये योजना है पूरी तरह से धरातल पर उतरेगी और बेहतर तरीके से काम करेगी?
नहीं, निश्चित रूप से माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये हर घर नल जल योजना से संबंधित लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग की समीक्षा भी की है और समीक्षा के दरमियान जहां कमी रही उस चीज़ को भी विभाग को निर्देशित किए और हम लोगों को कहे इसको सुधार करवाइए। और इतना ही नहीं कि ये नल जल योजना जो है अभी नगर विकास या पंचायती राज या पीएचडी तीन विभागों से ये कार्य संचालित हो रही है, उस पर भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा नहीं, एक जगह से नल जल योजना पीएचडी लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग देखे और समेकित रूप से और इसमें और भी सुधार हो। और तो हमको लग रहा है कि ये भी माननीय मुख्यमंत्री जी और इसमें अनेक सुझाव भी दिए। हम लोग सतही जल पर अब ध्यान दे रहे हैं कि सतही जल का ही प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा हो और मुख्यमंत्री जी का भी निर्देश है और माननीय मुख्यमंत्री जी इस पर काफ़ी चिंतित और गंभीर हैं और काफ़ी कार्य होंगे। हम समझते हैं कि लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग को हम लोग भी निर्देशित कर रहे हैं, हम लोगों को मुख्यमंत्री जी का भी निर्देश मिला है कि हर घर नल का जल हम हर हाल में, जो चूँकि ये हर घर नल का जल ये पहला राज्य है बिहार, जो इनको बिहार से ही शुरुआत हुई और पूरे देश में आज इसका नज़ीर बन गया है और पूरे देश इसका अनुकरण कर रहा है और हर घर नल जल के योजना का सराहना भी हुआ और पूरे देश में सभी राज्यों ने इसको एक तरह से अनुसरण कर रहे हैं।
बिहार का कश्मीर कहा जा सकता है पश्चिम चंपारण को, खास करके वाल्मीकि नगर जो योजना है, मुख्यमंत्री का यहाँ ड्रीम प्रोजेक्ट है। आप इस जिले के प्रभारी मंत्री भी हैं, क्या लगता है कि कुछ बेहतर और आने वाले दिनों में यहाँ पे होना है?
निश्चित रूप से वाल्मीकि नगर हम लोगों के गौरवशाली जगह है और यहाँ जो जितना भी विकसित हुआ है और भी हम लोग विकसित करने का हम लोग माननीय मुख्यमंत्री जी इसी उद्देश्य से आए भी हैं और इनका जब भी यात्रा शुरू होता है तो पश्चिमी चंपारण से ही होता है, तो पश्चिमी चंपारण के भी लोगों का सौभाग्य है और हम लोग ये समझते हैं कि हम लोग भी प्रभारी मंत्री हैं तो इस जिला से शुरुआत की और इस जिला में विकास की गति और तेज होगा।
अंतिम सवाल, आप ही के दल के Shivanand Tiwari जी ने कहा कड़ाके की ठंड है, ये मुख्यमंत्री जा रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन पर ठंड का असर पड़ेगा, वो उनको परेशानी होगी, इसलिए उन्होंने विनती की है मुख्यमंत्री जी से कि यात्रा को स्थगित कर दें। क्या मानते हैं आप?
नहीं नहीं, हम लोग इसको, हम लोग इस कार्यक्रम को सराहना करते हैं और इस तरह का कार्यक्रम यदि ठंड में कोई मुख्यमंत्री निकले तो हमको लगता है इससे और बड़ी बात नहीं। मुख्यमंत्री यदि इस तरह से ठंड में निकले और कार्यों की समीक्षा करे तो अब इससे सौभाग्य की बात क्या हो सकती।
लेकिन विपक्ष को सियासत नजर आ रही है कि सभा नहीं कर रहे हैं, ये नहीं कर रहे हैं, वो नहीं कर रहे हैं, सरकारी संसाधन का दुरुपयोग हो रहा है।
देखिए, विपक्ष का अपना नजरिया है, लेकिन हम लोग समझते हैं जो सरकार का और माननीय मुख्यमंत्री जी का सोच जो है सो बिहार के जन सरकार के मामले को और विकास के गति को और तेज करना और जहां कमी है उसका समाधान करना, अब इससे अच्छी बात नहीं हो सकती।
धन्यवाद। तो ये माननीय पीएचडी मंत्री Lalit Yadav जी हैं और बेबाकी से उन्होंने सारी बातें कही हैं, वो आए हैं, मुआयना कर रहे हैं।